शाह जी ने यहाँ मीटिंग बुला के होम डिपार्टमेंट में ये सब दोनों जो है दोनों माफ कर दिए, अबेयंस में रख दिए हैं। और जब तक ये ऑल इंडिया मोटर ट्रांसपोर्ट से नेक्स्ट मीटिंग नहीं होगी कोई भी लागू नहीं होंगे।
आपकी चिंता हिट एंड रन केस में जो आपकी चिंता थी कि 10 साल की सजा होगी, जुर्माना होगा, ये आपकी चिंता नहीं बल्कि हमारी चिंता है। आप हमारे परिवार का एक सदस्य हैं और मालक है तो चालक है, चालक है तो मालक है। ये चिंता का संज्ञान एएमटीसी ने अपनी जिम्मेदारी को समझते हुए सही वक्त पर 28 दिसंबर को ही प्रधानमंत्री जी और अमित शाह जी को पत्र लिखकर इसमें क्या नुकसान हो सकता है और ये लागू होगा तो क्या नुकसान होगा, किस तरह देश प्रभावित होगा, ये चिंता हमने व्यक्त करा दी थी। लेकिन अक्सर देखा जाता है कि सरकार समय पर संज्ञान नहीं लेती है। वही हुआ, जो चिंता हमें थी, जो डर था, जो भय था, वो एक तारीख से दिखने लगा। और आपकी चिंता हम दिल्ली में भारत सरकार के पास लेके आए हैं। आज हमें 7 बजे गृह मंत्रालय गृह सचिव भल्ला जी के अध्यक्षता में उच्च स्तरीय एएमटीसी के पदाधिकारियों से मीटिंग हुई और आपको सूचित करते हुए हमें यह खुशी है कि 106 इन ब्रैकेट 2 में जो 10 साल की सजा है और जुर्माना है, वो कानून अब तक लागू नहीं हुआ है। वो कानून अब तक लागू नहीं हुआ है। और हम आपको पूरा आश्वासन दिलाते हैं कि ये कानून लागू नहीं होने देंगे। आपको कोई चिंता करने की जरूरत नहीं है। जो भी निर्णय होगा, आपकी चिंता हम बार-बार मंत्रालय में भारत सरकार के पास लेके आ रहे हैं, लेके आएंगे। आपको एक बार फिर सूचित करना कर रहे हैं कि आपके जो मंशा है कि 10 साल की सजा और जुर्माने का कानून अभी लागू नहीं है, अभी लागू नहीं है। और हम आपको आश्वासन दिलाते हैं कि आगे भी हम आप ये कानून लागू नहीं होने देंगे। अगर ये कानून लागू होगा तो हमारी डेड बॉडी के ऊपर सरकार को चलना पड़ेगा, तो ये कानून लागू कर पाएगी। हम आपसे अपील करते हैं कि आपकी चिंता जो मंशा थी उसका हल निकल चुका है। आपसे अपील करते हैं कि अपने वाहनों पर आइए, अपने वाहन बिना कोई डर के चलाइए। हम पूरी टीम आपके लिए चौबीस बटा सात तीन सौ पैंसठ दिन हाजिर हैं। आपसे एक बार फिर अपील करते हैं कि अपने वाहनों पर आइए और वाहन चलाइए और आपकी चिंताएं दूर हुई हैं। बहुत बहुत धन्यवाद। Bal Balkir Singh, chairman core committee, all India motor transport congress.
आपकी तरफ से स्ट्राइक ओवर है, आप यही आपको मैसेज
देखिए, मैं देखिए, मैसेज ये है कि पहले भी हम कहते आए रहे हैं, मीडिया के माध्यम से भी कहते आए हैं, ये पहला आंदोलन था जो स्पॉन्टेनियस रिएक्शन थी, जो स्पॉन्टेनियस रिएक्शन थी। इस, इस तरह का जो भी आंदोलन होता है वो देश के लिए बहुत खतरा पैदा करता है। और ऑफिशियली हम परिवार का सदस्य हैं, ये कानून का विरोध करते थे, उनके साथ में खड़े थे। हम कंस्ट्रक्टिव डायलॉग में विश्वास रखते हैं और कंस्ट्रक्टिव डायलॉग के माध्यम से इसका हल निकला है, जो आपको हमने बताया है कि ये, ये कानून लागू नहीं है और ये कानून लागू नहीं होने देंगे। जो चिंताएं ड्राइवरों की थी वो All India Motor Transport Congress हमारे पास लेके आई है। उच्च स्तरीय मीटिंग हुई है और हम स्पष्ट करना चाहते हैं, ये सरकार की मैं बोल रहा हूं, जो सरकार ने अपनी स्टेटमेंट दी है, मीडिया में दी है और प्रेस रिलीज थोड़े ही समय में सब लैंग्वेज में आपके पास आ जाएगी। उन्होंने स्पष्ट ही स्पष्ट कर दिया है कि 106 दो दस साल की सजा जुर्माना का कानून लागू नहीं है और इसे आगे हम चर्चा करेंगे और हमें आश्वासन दिया है और ये हम भी उनसे अश्योर्ड करके आए हैं कि कानून आगे भी लागू नहीं होएगा। एक प्रक्रिया है।
सर गवर्नमेंट ने क्या बताया? सोच समझ के कानून आया था, पैनल बना, आप लोगों का कंसल्टेशन हुआ था, नहीं हुआ था, और आपको आपत्ति क्या थी?
देखिए, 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 सुनिए बात, ये, ये देखिए, देखिए मेरी बात सुनिए, वो आज चर्चा का विषय नहीं है।
आपको आपत्ति क्या थी?
आज चर्चा का विषय ये था जो अंगार लगी है उसे कैसे बुझाना है।
आपत्ति क्या है सर आपको?
सुनिए मेरी बात, उसमें हम नहीं जाना चाहते। आप अलग से प्रेस कॉन्फ्रेंस कर लीजिए, जो जो आपकी म...
तो आप प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं कर रहे, आपको आपत्ति है, आपका स्टैंड तो बताइए सर।
नहीं नहीं जो मंशाएं होंगे उसका जवाब देंगे। आज, आज हमारा हल निकालना था, हमने हल निकाला है। कानून आज की डेट में लागू नहीं है और आगे भी लागू नहीं होगा।